Hey guys, good morning, welcome to channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। गाइस आज तारीख है सोलह मई और अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े आठ और मैं जस्ट अभी थोड़ी देर पहले सो के उठा था। सो के उठ के फिर से सो लिया हूँ। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको लास्ट ब्लॉग में दिखाया था कि यहाँ पे काफ़ी भंडारे वगैरह यहाँ पे चल रहे हैं, दो दो एक ही पार्किंग में दो दो जगह भंडारे चल रहे हैं। तो यहाँ पे अपना भंडारा वगैरह थोड़ा बहुत नाश्ता कर लिया है मैंने और अभी आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ से बाहर का नज़ारा, कितने यात्री यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। काफ़ी भीड़ यहाँ पे लगी हुई है, यात्रियों की लाइन काफ़ी लंबी लगी हुई है। तो आपको भी दिखाता हूँ और आप ब्लॉग में बने रहें। ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें अपने दोस्तों अपने फैमिली मेम्बर के साथ। जितने भी नए यूज़र हमारे इस ब्लॉग को वीडियोस को देख रहे हैं तो आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ठीक है गाइज, और टैक्सी की रिक्वायरमेंट है आप लोगों को हरिद्वार या दिल्ली से चारधाम यात्रा के लिए तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, वन टू टैक्सी सर्विस की वेबसाइट भी दे रखी है। आप दोनों तरह से हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। और हो सके तो अगर अगर हमारा अगर आप फ़ोन लगा रहे हैं हमें और हमारा फ़ोन not reachable जा रहा है या नहीं उठा पा रहे हैं तो आपको सीधे से क्या करना है, आपको हमारे उसी नंबर पे व्हाट्सएप पे अपनी यात्रा का प्लान हमें सेंड कर दीजिए, या फिर कोई ट्रिप है आपका तो उसके लिए भी आप हमें <clears throat> हमें अपना ट्रिप प्लान सेंड कर दीजिए ताकि हमें कोटेशन आपको भेजने में थोड़ा सा इजी रहे और समझने में थोड़ा सा इजी रहे। आपने किस डेट पे आप आ रहे हैं, डेट आपकी सपोज करो आप हरिद्वार से चारधाम यात्रा पे आ रहे हैं तो चारधाम यात्रा पे हरिद्वार से किस डेट में आ रहे हैं, कितने मेंबर्स हैं, वो पूरी जानकारी आप हमें दीजिए तो हम आपको कोटेशन जो है सेंड कर देंगे। ठीक है गाइस, तो चलते हैं पहले बाहर का नज़ारा दिखाते हैं कि बाहर का क्या माहौल है इस टाइम पे सोनप्रयाग का। आप लोग ब्लॉग में बने रहें। हर हर महादेव।
आप बाहर देख सकते हैं इस टाइम पे केदारनाथ बाबा के दर्शन के लिए कितने यात्री यहाँ पे पहुंचे हुए हैं और ये लाइन काफ़ी लंबी है, पीछे तक लाइन गई हुई है। और अभी जहाँ पे रजिस्ट्रेशन चेक हो रहे हैं वहाँ उस काउंटर तक भी अभी यात्री लोग पहुँचे नहीं हैं। मैं आ गया हूँ अभी सोनप्रयाग की बाइक पार्किंग के पास। ये यहाँ पे है बाइक पार्किंग, यहाँ पे आप बाइक वगैरह पार्क भी कर सकते हैं कार के साथ साथ में। और सामने है सोनप्रयाग की मार्केट, जो मेन मार्केट है। यहाँ पे आपको होटल वगैरह यहाँ पे इजीली आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पे देखिए पूरे यात्री अभी दर्शन के लिए जा रहे हैं, अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवाएंगे। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद यहाँ से फिर अपनी यात्रा को कंटिन्यू रखेंगे गौरीकुंड तक। यहाँ से शटल सेवा में जो कैब है उसमें जाएंगे। शटल कैब में जाने के बाद वहाँ से इन पचास रुपये पर हेड के हिसाब से यात्रियों को चार्ज करना पड़ता है। और उसके बाद पहुँचते हैं गौरीकुंड। गौरीकुंड पहुँचने के बाद फिर वहाँ से जो है अपना अठारह से चौबीस किलोमीटर का ट्रैक रहता है और यात्री ट्रैक करके केदारनाथ बाबा की केदार नगरी में पहुँचते हैं। और कुछ इस तरह का नज़ारा इस टाइम पे सुबह आप देख सकते हैं। काफ़ी संख्या में यात्री यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। और जैसा कि आपने लास्ट लोग देखा होगा कि हम लोग भी जब
निकले थे हरिद्वार से चार बजे, तो सोनप्रयाग पहुँचते पहुँचते हमें साढ़े चार पाँच बज गए थे। काफ़ी ज़्यादा भीड़ है इस टाइम पे श्रद्धालुओं की और ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ है। अगर आप लोग भी यात्रा पे आना चाह रहे हैं तो आप लोग भी यात्रा पे आ सकते हैं, लेकिन आपने जो यात्रा प्लान कर रखा है उसके अलावा आप एक्स्ट्रा डेज लेके चलें।
यात्रा पे आने के लिए आप लोगों को गर्म कपड़े लेके ज़रूर आना, बिना कपड़े के लिए मत आना, क्योंकि यहाँ का जो वातावरण है कभी भी चेंज हो जाता है, कभी भी बारिश होने स्टार्ट हो जाती है। तो आप लोग ज़रूर आएँ और छोटे बच्चों को बिल्कुल भी लेके ना आया करें यात्रा में। और सामने जो है जो गाड़ी ऊपर जा रही है वो रास्ता जाता है त्रियोगी नारायण मंदिर को, जहाँ पे माता पार्वती और भोलेनाथ जी का विवाह हुआ था,
तो वहाँ पे गाड़ियाँ जाती हैं। और आप लोग अगर यात्रा में आ रहे हैं छोटे बच्चों को बिल्कुल भी लेके ना आए, क्योंकि ट्रैक करने में आप लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो अभी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यात्री पहुँचे हुए हैं जो कि अपना रजिस्ट्रेशन का वेट कर रहे हैं और यात्रा पे निकलने के लिए यहाँ पहुँचे हुए हैं। तो आप लोग भी ध्यान रखें, अगर आ रहे हैं तो इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा रश है, थोड़ा सा वेट कर लें। अगर आपका वेट नहीं कर सकते, आपने छुट्टी वगैरह सब कुछ ले रखी है, तो आप लोग आइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखें कि यहाँ पे इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा <clears throat> रश है।
आप सामने देखिए, आपको दिख रहा है पूरी यहाँ पे लाइन लगी हुई है। आप जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है पूरे यात्री यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। बहुत ज़्यादा यात्री पहुँचे हुए हैं इस टाइम पे चार धाम यात्रा में और केदारनाथ बाबा के दरबार में।
केदारनाथ में सबसे ज़्यादा भीड़ है क्योंकि भोलेनाथ के भक्त बहुत ज़्यादा हैं, तो यहाँ पे भोले बाबा के दर्शन के लिए काफ़ी यात्री पहुँचे हुए हैं। और मैं भी आ गया हूँ सोनप्रयाग की जो मल्टीपल पार्किंग है उस पार्किंग की मैं, और मैं आपको बाहर का भी यहाँ से नज़ारा दिखाऊं तो काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। काफ़ी अच्छी धूप इस टाइम पे यहाँ पे खिली हुई है।
तो ये चेक करें, सामने ऊपर की साइड यहाँ पे पूरी धूप निकली हुई है। और इस तरफ को दिखाऊं तो मैं आपको, ये चेक करें। और सामने जो है वहाँ से गौरीकुंड की जो गाड़ियाँ जा रही हैं आप देख सकते हो, जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए वो सामने रोड आपको दिख रही है वो गौरीकुंड वाली रोड है। यहाँ पे जो है गाड़ियाँ नहीं जाती हैं। गाड़ियाँ जो
अगर आप अपनी व्हीकल वगैरह लेके आ रहे हैं तो व्हीकल जो है आपको सोनप्रयाग पार्किंग में ही खड़ी करनी पड़ेगी, उससे आगे आप अपनी गाड़ियाँ लेके नहीं जा सकते। और अगर <clears throat>
सोनप्रयाग में पार्किंग फुल होगी तो फिर आपको सीतापुर में ही पार्किंग आपको अपनी गाड़ियां करनी पड़ेंगी। तो ये गाइस, तो ये कुछ मैंने आपको यहाँ पे दिखाना था सुबह के टाइम का, तो मैंने सुबह का टाइम का आपको मैंने दिखा दिया है यहाँ पे कि कितने यात्री इस टाइम पे यहाँ पे केदारनाथ बाबा के दर्शन के लिए पहुँचे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और ये लाइन जो है गाइस, आप जो लाइन देख रहे हैं, यात्री देख रहे हैं, ये लाइन रात को ग्यारह बारह बजे के बाद लगना स्टार्ट हो जाती है। और अभी ये लाइन जो है काफ़ी लंबी है, ये नहीं कि यहीं तक ही सीमित है, कम से कम सोनप्रयाग तक यात्रियों की लाइन पहुंची हुई है। और हेलीकॉप्टर सेवा यहाँ पे चालू है, हेलीकॉप्टर वगैरह भी यहाँ पे आने जाने में लगे हुए हैं यात्रियों को लाने ले जाने में।
शाम के बज रहे हैं सवा छः, छः बज के पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आज दिन भर मैं सो रहा था और कुछ नहीं कर रहा था, खाना खाया सो गया। गाड़ी भी साफ़ नहीं करी, गाड़ी भी कल साफ़ करेंगे। और बाहर का मौसम काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो रखा है। थोड़ी देर पहले काफ़ी ज़्यादा बारिश यहाँ पे हुई है और ऊपर केदार घाटी में तो काफ़ी बुरा हाल है, बारिश काफ़ी ज़्यादा हुई है, यात्री काफ़ी ज़्यादा आज आ रखे थे। और आज गाड़ी की जो पार्किंग है सोनप्रयाग की मतलब खाली पड़ी हुई है, नीचे से कोई भी गाड़ियाँ नहीं आ रही हैं। सुनने में आ रहा है कि नीचे गाड़ियाँ रामपुर या सिरसी के आसपास, फाटा के आसपास गाड़ियाँ रोक रखी है और गाड़ियाँ पता नहीं क्यों ऊपर नहीं भेज रहे हैं। अभी मुझे इस बारे में अभी आइडिया नहीं है, पता चलेगा तो आपको नेक्स्ट ब्लॉग में बता दूंगा या तो इसी ब्लॉग में बता दूंगा। और आज यात्रियों की काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी, सुबह तीन बजे से स्टार्ट हो रखी थी और तीन बजे तक दोपहर में सॉरी दोपहर में अपना एक बजे तक पूरी लाइन जो थी ख़त्म हुई। काफ़ी लंबी लाइन थी, सीतापुर से भी क्रॉस कर चुकी थी। काफ़ी ज़्यादा श्रद्धालु आज की डेट में ऊपर यात्रा के लिए केदार घाटी पहुँचे हुए हैं। और यात्रा की मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था, बताना भूल गया था। यहाँ पे यात्री जो रजिस्ट्रेशन जो चेक किए जाते हैं सोनप्रयाग में, यहाँ से जो भेजे जाते हैं वो तीन बजे तक ही भेजे जाते हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में तीन बजे ही यात्रा यहाँ से चालू होती है। जिनका नंबर या जिसकी डेट पे जिस डेट पे आपकी यात्रा हो रही है उसी डेट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे आइएगा। चलिए बाहर का मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ।
आज तो कमाल ही हो गया, सोनप्रयाग की पार्किंग खाली है और सामने यात्री जो है ऊपर केदारनाथ बाबा के दर्शन करके आ चुके हैं। आप सामने देख सकते हैं यात्री लोग वापस केदारनाथ से अपनी जर्नी को आगे, बहुत से लोग बद्रीनाथ के लिए जा रहे होंगे, कोई अपने हरिद्वार के लिए निकल रहे होंगे। और पार्किंग देखिए, पूरी पार्किंग इस टाइम पे खाली पड़ी है, कोई भी गाड़ियाँ नीचे से नहीं आ रही है ऊपर। और कुछ इस तरह का व्यू शाम के टाइम पे यहाँ पे देखने को मिलता है। सामने एन डी आर एफ की गाड़ियाँ खड़ी हैं।
तो गाइस ब्लॉग को ज़्यादा लंबा ना करते हुए करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड। मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए सुबह के साथ। केदार घाटी आपको दिखाएंगे। तब तक आप ब्लॉग में बने रहें। ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। जितने भी हमारे नए यूजर हमारे इस ब्लॉग को देख रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ठीक है गाइस, तब तक के लिए जय माता दी, हर हर महादेव, बाय बाय।